ओम सिरी गने सायन अमदोस्तो एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हाड़ दिक स्वागत है दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 16 अगस्त सुक्रवार की रासी फल के बारे में कि यह दिन में इस रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रेना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत पर पूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाए भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मीरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नहीं नहीं वीडियो पहुंस सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मेस रासी वालों के लिए सुक्रवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तों आज आर्थिक इस्तिती आपके लिए काफी मजबूत रहने वाली है और धन प्राप्ती के अच्छे अफसर आज आपको प्राप्त होंगे इसलिए हर तरह से आज सजग रहें कामकाज को लेकर बहतर प्रदसन करने की आज कोशिस करें ताकि आपकी आर्थिक इस्तिती में इजाफा हो सके धन्यधान प्राप्ती के उदेस्यों की आज पूर्ती हो सकती है जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों साथी साथ समय आज आज आपके लिए भैतरीन परस्तितियां तैयार कर रहा है दोस्तो आज आप अपने अंदर अदभुद उर्जा वे आत्म विश्वास महसूस करेंगे तथा आपकी कार्रे छमता में भी इजाफा होगा युवा वर्ग को भी कोई मन मुताविक कार्रे बनने से राहत मिलेगी आज दोफैरबाद परस्तितियां आपके पक्ष में बहुती अनुकूल हैं दिन की सुरुवात में ही अपने महत्पपून कार्रोश सम्मंदित रूप रेखा आप बना ले संतान की तरफ से कोई सुब समाचार मिलने से बहुत अधिक राहत आपको मिलेगी दोस्तो कुछ समय से आप अपने अंदर अधभूत परिवर्तन महसूस कर रहे होंगे अंदर छिपी हुई प्रतिवा और नौलिज को पहचाने तथा उसका प्रियोग करें इस समय की की गई महनत के निकट भविस्य में बहुती उचित परिणाम आपको हांसिल होने वाले हैं दोस्तो आज किसी काम में ऐ प्रतियासित लाब की भी इस्तिती बन रही हैं अपने काम के प्रति एकागर चित रहें इसके लिए कोई छोटी यात्र भी आपको करनी पड़ सकती है विध्यार्तियों को भी किसी कमपटिशन में सफलता मिलने की आज पूरी संभाव ना है दोस्तो इस समय की की गई महनत के उचित परिणाम हासिल करने के लिए करम प्रधान तो होना ही पड़ेगा इसलिए अपनी उर्जा का आप भरपूर इस्तमाल करें अगर प्रॉपर्टी संभंदित कोई आज आप योजना बना रहे हैं तो आज उसके फलीभूत होने का समय आ गया है जी है दोस्तो आज भाग्य आपके पक्ष में है पिछले कुछ समय से जिन कारों में रुकावटे आ रही थी आज उन कारों का पूरा होने का समय आ गया है आपको अपनी महनत के अनुरूप उचित पैरणाम आज हांसिल होने वाले हैं जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो परिवारिक विवादों से आज आज आप बचने का प्रियास रखें और सब के साथ आपसी समंजस बहतर बनाए रखने का प्रियास करें ताकि घर परिवार में शुक शांती समर्दिक की प्राप्ती हो और घरेलू विकास संबब हो सके माता पिता का ख्याल रखें किसी भी तरह की समस्य होने पर उनका ख्याल आप विसेश रूप से रखें दोस्तो साथ साथ किसी समय भावुकता और आलस की वज़े से बनते कारों में विगन पढ़ सकता है और कुछ उपलब्दियां भी हाथ से निकल सकती है जिसकी वज़े से आपको भारी नुकसान का सामना करना पर सकता है परन्तु जादा सोच विचार करने से कई उपलब्दियां हाथ से निकल सकती है दोस्तो आए के साथ साथ खर्चों की भी इस्तितियां रहेंगी आप अपनी कोई महत्पपूर्ण वस्तू आज कहीं रख कर भूल सकते हैं या खो सकती हैं इसलिए किसी भी प्रकार की आप ल नेले भविस्य की चिंता को छोड़कर वर्तमान गतिविद्यों पर ध्यान अधिक केंद्रित रखें ऐसा करना आपके लिए अवश्य ही लाबदायक साबित होगा कभी कभी आपकी संकालू प्रवर्ती आपके और दूसरों के लिए परेशानी का कारण बन जाती हैं की वज़े से आर्थिक इस्तिती थोड़ी कमजूर हो सकती हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ केशी रहने वाली हैं दोस्तों के साथ फैमिली गैट टूगेधर होना तनाव को दूर करके मन प्रफुलित करेगा तथा परिवार के लोग भी खुस रहें इसलिए अपने वैस्तम समय में से कुछ समय परिवार के साथ भी व्यतीत करें दोस्तों परिवार का वातावरन आज सकारात्मक रहेगा प्रेम संबंदों में सात्वित्ता रखना आवश्चक हैं साथ साथ पती पतनी में भावनात्मक तथा विश्वास पून रिस्ता रहे दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों आज में चोटी चोटी परिसानिया आ सकती हैं लेकिन कटिन परिश्रम से कारों में आपको अच्छी सफलता प्राप्त होगी नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन बहुत अच्छ रहेगा जहां दोस्तों आज वैवसाइक गतिविदी पर पैनी नजर रखें लापरवाय की वज़े से पार्टियां तूट सकती हैं और अपमाम जनक इस्तितियां भी उत्पन होने की आसंग का है नोकरी पेशावाले ध्यान रखें कि उच्छ अधिकारियों के साथ स समस्याएं हल होंगी नोकरी पेशा वैक्तियों को भी उनके उचित परिश्रम के आदार पर तरक्की के योग बन रहे हैं दोस्तों साथी साथ किसी अंजान वैक्ति से अचाना की घनिष्टता होगी और कोई बड़ा ओर्डर भी मिलने की संभावना बन रही है इसलिए अप सकता है वे ध्यारतियों के लिए भी आज का दिन काफी मिला जुला रहने वाला है साथी साथ कोट कचैरी से जुड़े मामलों में भी कोई योजनाएं आप तैयार कर सकते हैं जिस से आने वाले समय में आपको अवस्य ही फायदा मिलेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज लमजोरी आज आपको महसूस होगी इसलिए उचित खान पान और आराम पर भी आप विशेश रूप से ध्यान दें साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके ये विशेश हुपाई क्या हैं दोस्तों आज आप इशनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद बहुती प्रेम पूरवक साबू दाने की खीर बनाएं या दोस्तों इस खीर में आप शक्कर के इस्थान पर मिस्री डालें जब ये खीर तैयार हो जाएं इसमें आप थोड़ लक्षमी का इसमरान करते हुए गरीबों में बाटे या दोस्तों ऐसा करने से मा लक्षमी बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगी जो वी आपके जीवन में परिशाने चल रही हैं धन से संबंदे जो भी परिशाने चल रही हैं समस्त परिशाने उकांत करेंगी और आपके घर में सदेव धन सुक संपत्ती का वास होगा मा लक्षमी आपके घर में वास करेंगी या दोस्तो आप इस उपाय को वश्य करें आपको वश्य ही लाब प्राप्त होगा दोस्तो मा लक्षमी का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमें बोक्स में जैमा लक्षमी अवश्य रिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद